Hello friends, welcome to the online platform of MAADHYAM IAS। आज हम लोग इकोनॉमी के Important Curves को डिस्कस करेंगे, ठीक है, जो सारे एग्जाम से पूछे जाते हैं। आप चाहे वनडे एग्जाम दे रहे हो, चाहे PCS एग्जाम दे रहे हो, चाहे UPSC एग्जाम दे रहे हो, सारे एग्जाम में इकोनॉमिक कर्व्स आप लोगों के लिए कंफ्यूजन बने रहते हैं। तो जितने इकोनॉमिक कर्व्स आपके परीक्षा के लिए, कॉम्पिटेटिव एग्जाम एग्जामिनेशन के लिए, प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जरूरी है, हम सारे डिस्कस करेंगे, ठीक है। Laffer curve, Phillips curve, Lorenz curve और कुजनेट कर्व, सभी को आज हम लोग डिस्कस करते हैं, ठीक। चलिए, तो पहले हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, लाफर कर्व। अब इस लाफर कर्व में क्या है, ठीक, लाफर कर्व सबसे पहले तो वनडे एग्जाम्स के लिए, स्पेशली PCS के लिए फैक्ट याद रखिएगा, आर्थर लाफर ने इसे डेवलप किया था 1976 में, ठीक, 1974 में इसे आर्थर लाफर के द्वारा डेवलप किया गया, ठीक है। ये क्या बताता है, ये दिखाता है relationship between the tax rate और टैक्स रेवेन्यू, ठीक है, यानी कि कर की दर और कर से प्राप्तियाँ, ठीक, ये इन चीजों को दिखाता है क्या, लाफर कर्व। याद रखिएगा, लाफर कर्व क्या दिखाता है, क्या इंडिकेट करता है। इन्वर्टेड यू शेप का कुछ ग्राफ बनता है जब हम इसे ग्राफ पे प्लॉट करेंगे, और अब इसे हम ग्राफ पे प्लॉट करके देखते हैं, ठीक। ये हमारा लाफर कर्व है, ठीक है। अब आप देख रहे हैं ये क्या है, ये जो लाइन है ये टैक्स रेवेन्यू है, यानी कि सरकार का टैक्स रेवेन्यू, ठीक, ये इंक्रीज हो रहा है ऊपर की तरफ, टैक्स रेट इधर की तरफ बढ़ा रहे हैं हम, ठीक। अब यहां देख रहे हैं कर्व क्या जा रहा है, ये कर्व है, ठीक है। जब हमारा टैक्स रेट मान लो केवल 2% है, ठीक, तब हमारा रेवेन्यू इतना है, ठीक। अब हमारा टैक्स रेट 4% है तो हमारा जो रेवेन्यू क्या होगा, बढ़ेगा। अब हमारा टैक्स रेट 8% है, सरकार का रेवेन्यू और बढ़ा, ठीक। टैक्स रेट 10% है, सरकार का रेवेन्यू और बढ़ा। टैक्स रेट 50% है, सरकार का रेवेन्यू और बढ़ा। तो देख रहे हैं जैसे जैसे सरकार टैक्स की दर बढ़ा रही है, टैक्स का रेट बढ़ा रहा है, वैसे वैसे रेवेन्यू सरकार का बढ़ रहा है, ठीक है। लेकिन एक पॉइंट यहां आ जाता है टी, ठीक। अब इसके बाद अगर सरकार टैक्स बढ़ाएगी तो सरकार का रेवेन्यू घटने लगेगा, ठीक। यहां देख रहे हैं सरकार ने टैक्स बढ़ाया, अब क्या हुआ, मान लो सरकार 80% टैक्स कर दे रही तो रेवेन्यू घट जा रहा है, ठीक। फिर 50% टैक्स पे ज्यादा कमा रहे थे, 80% टैक्स लगा के कम कमा रहे हैं। 100% टैक्स कर देगी, 90% टैक्स कर देगी तो और घट जाएगा, ठीक है। तो मतलब कि सरकार जब टैक्स बढ़ाती है तो सरकार का रेवेन्यू बढ़ता है, उसकी कमाई बढ़ती है, लेकिन एक सीमा से ज्यादा टैक्स बढ़ाने पर उसकी कमाई घटने लगती है। यही इंडिकेट करता है लाफर कर्व। कैसे, एग्जांपल से समझिए, ठीक है। आपकी कमाई है 10,000 रुपए और सरकार ने टैक्स रख रखा है, मान लीजिए एग्जांपल करें 10% कि जो 10,000 कमाएगा हम 10% टैक्स लेंगे, ठीक है। तो आप मेहनत कर रहे हैं, कमा रहे हैं, ठीक, 9,000 रुपए तो आपका बच रहा है।
अब सरकार करेगी, कह रहे, कहे कि हम जो दस हजार कमाएगा उससे बीस परसेंट ले, फिर भी आप मेहनत कर रहे हैं, दो हजार रुपए आप सरकार को दे दे रहे हैं, आठ हजार फिर भी बच रहा है। अब सरकार कह रही है कि अगर आप, हम जो है अस्सी परसेंट टैक्स लेंगे, ठीक, दस हजार पे अस्सी परसेंट टैक्स लेंगे सरकार कहती है, तो आप क्या कहेंगे कि अब दस हजार की कमाई पे अस्सी परसेंट टैक्स जा रहा है तो मेरे पास तो दो हजार ही बचेगा, तो बढ़िया है कि काम कम करो और टैक्सेबल इनकम के नेट में कमाओ, ठीक है, पांच हजार भी कमाओगे ना तब भी उतना बचा लोगे, ठीक। तो ये यानी कि ये कहने का मतलब है कि ज्यादा टैक्स रेट, एक सीमा से अधिक टैक्स रेट जो है वो डिस्करेज करता है किसी भी, अ, एम्प्लॉय को, किसी भी बिजनेस एनवायरनमेंट को काम करना, ठीक है। और इसी को इंडिकेट करता है लाफर कर्व। बस आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है, Laffer curve indicates tax rate and tax revenue. अगर टैक्स रेट को बढ़ाया जाता है तो टैक्स रेवेन्यू एक सीमा तक बढ़ता है, टैक्स रेट को एक सीमा से बढ़ाने के बाद टैक्स रेवेन्यू घटने लगता है, ठीक है। यही इसके अंदर एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है। पीटी के लिए याद रखिएगा कि किसने इसको डेवलप किया, ठीक। चलिए दूसरा कर्व आते हैं फिलिप कर्व, ठीक। अब जो फिलिप कर्व है इसको किसने दिया? उन्नीस सौ अट्ठावन में विलियम फिलिप, इन्होंने इसकी अवधारणा दी फिलिप कर्व की, ठीक। फिलिप कर्व की अवधारणा इन्होंने दी। फिलिप कर्व क्या दिखाता है? ये इनवर्स रिलेशनशिप दिखाता है, यानी कि व्युत्क्रम संबंध दिखाता है अनएम्प्लॉयमेंट में, ठीक, अनएम्प्लॉयमेंट में और इन्फ्लेशन में, बेरोजगारी में और महंगाई में, ठीक। कैसे? अब इसको हम लोग कर्व पे समझते हैं, ठीक। आज आपको अगर कहीं दिख जाए, इसके बाद से आपको कहीं कर्व दिख जाए तो आप देख के समझ जाए इसका मतलब क्या है, ठीक। फिलिप कर्व, यहां आप देखिए कि इधर क्या है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, इधर इन्फ्लेशन है, ठीक है। यानी कि इधर बढ़ते क्रम का महंगाई है और इधर बढ़ता हुआ बेरोजगारी दर है, ठीक। अब यहां पे फिलिप कर्व में फिलिप ने क्या कहा, इन्होंने कहा कि अगर महंगाई बढ़ती है, ठीक है, जैसे जैसे महंगाई बढ़ती है बेरोजगारी कम होती है, ठीक है, यानी कि अनएम्प्लॉयमेंट कम होता है, इन्फ्लेशन बढ़ता है, ठीक। क्यों क्यों भाई? ऐसा कारण इसलिए है, इन्फ्लेशन क्या कहा जाता है, किसी भी इकोनॉमी के लिए, किसी भी अर्थव्यवस्था के बेहतर परफॉर्मेंस के लिए यह जरूरी है कि वहां पे इन्फ्लेशन हो। इन्फ्लेशन का मतलब होता है कि वहां पे मांग है, ठीक। आप किसी चीज की डिमांड कर रहे हैं, आपके पास पैसा है, आपके पास पैसा है कुछ खरीदने का, ये पेन खरीदने का, आप मांग रहे हैं कि भैया हमारे पास सौ रुपए, हमें सौ रुपए का पेन दीजिए, ठीक है। अब इसको एक सौ दस रुपए का हम कर दें, महंगाई कर दें, अभी भी आपके पास और पैसा आ जाए कहीं से तो और आप मांग करेंगे, ठीक है। तो इन्फ्लेशन बढ़ता जाता है, यानी कि मांग बढ़ती जाती है, यानी कि लिक्विडिटी इकोनॉमी में बढ़ रही है, तरलता बढ़ रही है, लोगों के हाथों में पैसा बढ़ रहा है। जब ज्यादा पैसा होगा तो ज्यादा महंगाई होगी, चीजें ज्यादा मांगेंगे आप, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए ये दस पेन बनते हैं, ठीक, तीन पेन बनते हैं, इनको मांगने वाले पंद्रह लोग हैं, ठीक, इनकी कमाई पंद्रह पंद्रह हजार रुपए है। अब एकदम से ये इनकी कमाई बढ़ जाए और पचास हजार एक परसेंट की हो जाए तो एक आदमी चाहेगा हम ही सब खरीद लें, तो वो और महँगा रेट लगा देगा। तो जितनी सप्लाई लिमिटेड है और डिमांड ज्यादा बढ़ेगी, मांग ज्यादा बढ़ेगी, तो यानी कि चीज महँगी होगी, ठीक है। अब महँगाई का मतलब क्या है कि लोगों के पास पैसा आ रहा है, ठीक है। ये फिलिप कर्व की अवधारणा है कि जैसे जैसे एक, किसी इकोनॉमी की इन्फ्लेशन इंडिकेट करती है कि वहाँ बेरोजगारी कम हो रही है, ठीक है, यानी कि बेरोजगारी कम होने का और इन्फ्लेशन का रिवर्स रिलेशनशिप है। इन्फ्लेशन महँगाई बढ़ेगी मतलब कि मांग बढ़ रही है, ठीक है, महँगाई का मतलब मांग बढ़ रही है, और जब मांग बढ़ रही है यानी कि लोगों की कमाई बढ़ रही है, और कमाई बढ़ने का सीधा मतलब क्या हुआ कि उनकी बेरोजगारी कम हो रही है, उनको जम के रोजगार मिल रहा है, ठीक है। तो इस चीज को इसके तहत इंडिकेट किया फिलिप कर्व के द्वारा। लेकिन फिलिप कर्व की अवधारणा आगे चल के फेल हो गई। क्यों? एक नया कॉन्सेप्ट मार्केट में आ गया, स्टैगफ्लेशन। ये सिचुएशन 1970 के दशक में दिखी। 1970 के दशक में क्या दिखा कि एक तरफ महँगाई भी बढ़ रही है और दूसरी तरफ बेरोजगारी भी बढ़ रही है, ठीक है। इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट दोनों पैरेलली बढ़ने लगे अर्थव्यवस्था में, ठीक है। तो यहाँ ये फिलिप कर्व की अवधारणा के खिलाफ है। फिलिप कर्व की अवधारणा क्या कहती है? एक बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा, ठीक। महँगाई बढ़ेगी तो अनएम्प्लॉयमेंट घटेगा, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा तो यानी कि महँगाई घट रही है, यानी कि मांग लोग कम कर रहे हैं, ठीक है। ये फिलिप कर्व की अवधारणा है, इसी पे फिलिप कर्व बेस है। तो याद रखिएगा ये आपको अनएम्प्लॉयमेंट और इन्फ्लेशन के बीच में इनवर्स रिलेशनशिप दिखाता है, ठीक। चलिए अगला है हमारा कुजनेट्स कर्व, ठीक है। कुजनेट कर्व क्या है, इसकी अवधारणा किसने दी? साइमन कुजनेट ने 1950, 1950s में इसकी अवधारणा दी थी, ठीक है। ये भी यू शेप है, अब वो देखा था आपने ना इन्वर्टेड यू शेप, ये भी इन्वर्टेड यू शेप में ही जाता है, ठीक। ये क्या है, ग्रोथ और इनइक्वलिटी के बीच में रिलेशनशिप दिखा रहा है, ठीक है। ग्रोथ यानी कि वृद्धि और असमानता के बीच में रिलेशनशिप दिखा रहा है, ठीक। यहाँ पे कैसे इसको देखेंगे समझिए। एक तरफ है इनकम इनइक्वलिटी यानी कि आय में असमानता, ठीक, आय असमानता ये इधर की तरफ क्या हो रही है, बढ़ रही है, ठीक है, और पर कैपिटा इनकम इधर की तरफ बढ़ रही है, ठीक। अब देखेंगे कि जैसे जैसे पर कैपिटा इनकम, प्रति व्यक्ति आय, पर कैपिटा इनकम क्या होती है, प्रति व्यक्ति आय, यानी कि किसी भी राष्ट्र की जितनी भी आय है उसे उसकी पूरी जनसंख्या के साथ डिवाइड कर देंगे तो प्रति व्यक्ति आ जाएगी, यानी कि the total population of a country divided by the population of a country, total total GDP of a country divided by the population of a country indicate the per capita income, ठीक है। अब देख रहे हैं जैसे जैसे पर कैपिटा इनकम बढ़ रही है वैसे वैसे क्या हो रहा है, इनइक्वलिटी। प्रति कैपिटा इनकम 100 रुपए थी, इनइक्वलिटी इतनी थी, 1000 रुपए हो गई, इतनी हो गई, ठीक। यानी कि जैसे जैसे इनकम बढ़ रही है।
ग्रोथ होगी। इनकम बढ़ने का मतलब क्या हुआ, पर कैपिटा इनकम का मतलब क्या हुआ, ग्रोथ हो रही है, विकास हो रहा है अर्थव्यवस्था में ना। जैसे जैसे अर्थव्यवस्था में विकास हो रहा है वैसे वैसे असमानता बढ़ती चली। क्यों? क्योंकि भैया जो बिजनेसमैन होंगे, ठीक, जो बिजनेसमैन लोग हैं उनके पास कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ होता चला जा रहा है, ठीक। जैसे कि अभी की रिपोर्ट क्या है कि 10% विश्व के लोग लगभग 30% विश्व की या 40% विश्व की अर्थव्यवस्था को होल्ड करते हैं, ठीक है। भारत के केस में भी यही है, ठीक। तो जैसे जैसे इनकम जीडीपी बढ़ रही है, कमाई देश की बढ़ रही है, कुछ बिजनेसमैन लोगों के पास ही ज्यादातर इनकम और कमाई बढ़ती जा रही है, उनके पास कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ होता जा रहा है और लोअर तबके के पास, नीचे के लोगों के पास ज्यादा वेल्थ नहीं हो रही, ठीक है। ये शुरुआत में होता है, ठीक, शुरुआत में होता है। जैसे एक गाँव है, एग्जाम्पल है समझिए, एक गाँव में किसी ने फैक्ट्री खोल दी तो जिसने फैक्ट्री खोली उसकी इनकम बढ़ेगी, गाँव की पूरी देखेंगे तो इनकम बढ़ेगी, लेकिन जिसने फैक्ट्री खोली उसकी इनकम सबसे ज्यादा बढ़ी, आसपास के लोगों की कम बढ़ी उसके रिलेटिवली, ठीक है। तो इसी तरह इनइक्वलिटी जो है वो जैसे जैसे इनकम बढ़ती है इनइक्वलिटी बढ़ती चली जाती है एक समय तक। लेकिन एक समय के बाद एक टर्निंग पॉइंट आता है जबकि डिस्ट्रीब्यूशन शुरू होता है, ट्रिकल डाउन शुरू हो जाता है, यानी कि अब उनको भी इनकम बढ़ने लगी, भैया हमने फैक्ट्री खोली तो उनको रोजगार मिलना शुरू हो गया, ठीक है। और कुछ बगल में चाय के टपरी लगा दिए, कुछ समोसे का ठेला लगा दिए, तो धीरे धीरे उनकी भी इनकम बढ़ने लगी, उनकी भी आय बढ़ने लगी। तो शुरुआत में ये होता है कुछ दिनों तक कि इनकम इनइक्वलिटी बढ़ती है जीडीपी बढ़ने के साथ, जैसा कि हमारे देश में देखा जा सकता है। और उसके बाद एक समय ये ऐसा आता है कि जब इनकम इनइक्वलिटी जीडीपी बढ़ने के साथ घटने लगती है, ठीक है। जब बढ़ाव हो गया, खूब कस के जितना बढ़ना था बढ़ ली जीडीपी, और, और ज्यादा बढ़े जा रही है, और ज्यादा बढ़े, तो कितना पैसा इकट्ठा कर लेगा एक आदमी, ठीक है। फिर तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ शुरू होगा, तो जब डिस्ट्रीब्यूशन होगा तो क्या होगा, फिर इनइक्वलिटी घटेगी, ठीक। तो इसका कॉन्सेप्ट क्या है कि पर जो जीडीपी बढ़ने के साथ इनकम इनइक्वलिटी एक पॉइंट तक बढ़ती है, असमानता आय में एक पॉइंट तक बढ़ती है, उसके बाद जीडीपी बढ़ने के साथ ही असमानता अपने आप से घटने लगती है। ये कुजनेट कर्व के अंदर डिस्क्राइब किया गया है, ठीक है। चलिए अब हमारा अंतिम कर्व लॉरेंज कर्व, ठीक, इसको किसने डेवलप किया, मैक्स ओ लॉरेंज। 1905 में इन्होंने लॉरेंज कर्व की अवधारणा प्रस्तुत करी। अब ये क्या करता है, ठीक है, ये भी इनकम इनइक्वलिटी को रिप्रेजेंट करता है। क्या करता है, इनकम इनइक्वलिटी को रिप्रेजेंट करता है। कैसे, देखिए ये हमारी नेशनल इनकम है, यानी कि ये इनकम है, और ये हमारी पॉपुलेशन है। पॉपुलेशन हम इधर से पुअर से रिच की तरफ बढ़ रहे हैं, ठीक, पुअर से रिच की तरफ बढ़ रहे हैं, ठीक। अब आप देखेंगे कि 20% लोगों के पास 20% पॉपुलेशन, अ, इनकम, 5% लोगों के पास 5% इनकम, 50% लोगों के पास 50% इनकम। ये इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि इनकम डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो एकदम बराबर है, ठीक, सबके पास समान आय है। लेकिन ये केवल सुपरफिशियल है, ये केवल आप सोच सकते हैं, ऐसा होता नहीं, ठीक, कि कुछ लोगों के पास कुछ लोगों की सैलरी 5 लाख, कुछ लोगों की 500, ठीक है, तो आय में समानता तो नहीं हो सकती, है ही नहीं, ठीक। तो क्या है यहाँ पे आप देखिए नेशनल इनकम, ठीक, केवल शुरुआत, केवल जो 5% लोग हैं, ठीक, जो शुरुआत के यानी कि लोअर के जो गरीब 20 परसेंट लोग हैं, वो केवल पाँच परसेंट वेल्थ ही रख रहे हैं अपने पास, ठीक है। इसी तरह से जो 50 परसेंट लोग हैं वो केवल 10 परसेंट नेशनल इनकम की वेल्थ रखते हैं और बाकी के आने के पचास आगे के 50 परसेंट नब्बे परसेंट वेल्थ रखते हैं, ठीक है। तो ये इंडिकेट करता है कि रिचेस्ट टू पुअर्स यानी कि concentration of wealth in few hands, national income और पॉपुलेशन के बीच में संबंध है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। तो जैसे इन्होंने इंडिकेट किया, मैं आपको एक ग्राफ बना के समझा देता हूँ। ये क्या है, इनकम है, ये पॉपुलेशन है, ठीक। दस परसेंट लोगों के पास दस परसेंट इनकम, बीस परसेंट लोगों के पास बीस परसेंट इनकम, तीस परसेंट लोगों के पास तीस तीस परसेंट इनकम। तो ये एक सीधा ऐसे एक ग्राफ बन जाएगा, सीधी लाइन खिंच जाएगी, ठीक है। ये है परफेक्ट इक्वलिटी जो कि सपने में हो सकती है, ठीक है। परफेक्ट इक्वलिटी नहीं हो सकती, इवन समाजवादी समाज में भी परफेक्ट इक्वलिटी का कॉन्सेप्ट पॉसिबल नहीं है, ठीक। अब जैसे जैसे हम यानी कि केवल पचास बीस परसेंट लोगों के पास केवल पांच परसेंट वेल्थ, पचास परसेंट लोगों के पास केवल बीस परसेंट वेल्थ, तो आप देख रहे हैं ये कर्व इधर की तरफ झुकने लगा, ठीक है। अब जैसे जैसे ये कर्व नीचे की तरफ झुक रहा है, ठीक, यानी कि ये इनइक्वलिटी की तरफ जा रहा है, ये असमानता की तरफ जा रहा है। तो कोई भी जब परफेक्ट इक्वलिटी से झुक रहा है, बेंड हो रहा है नीचे की तरफ, तो ये असमानता की तरफ जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे इनकम डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो वाकई असली यही है, ये हमने केवल ख्वाबों में सोचा था, ये असली है, ठीक है। अब जो इनइक्वलिटी बढ़ रही है, इसके परफेक्ट इक्वलिटी और इनइक्वलिटी के बीच में ये जो गैप होता है, इसको हम लोग बोलते हैं इनइक्वलिटी गैप, ठीक है। अच्छा, इसी का यूज करते हैं गिनी, ठीक। गिनी महोदय ने इसी का यूज किया गिनी कोफिशिएंट निकालने में। गिनी कोफिशिएंट टर्म आपने सुना होगा, ठीक। गिनी कोफिशिएंट क्या है कि इनके और इसके बीच में डिफरेंस है, ठीक है, और कुछ नहीं, बस इसके और इसके बीच में ये जो गैप है इसको मॉनिटर करने का काम वो करते हैं। इसको मानते हैं जीरो, इसको मानते हैं वन, ठीक। यानी कि उन्होंने क्या कहा कि जो जीरो है, ठीक, वो परफेक्ट इक्वलिटी है, यहां पे समानता है। एक जो है ये ये है परफेक्ट इनइक्वलिटी। तो जितना हम एक की तरफ बढ़ते जाएंगे, हम असमान समाज की तरफ बढ़ते जाएंगे, अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन की तरफ बढ़ते जाएंगे, ठीक है। तो गिनी कोफिशिएंट जीरो से एक के बीच में कैलकुलेट करता है। जीरो मतलब परफेक्ट इक्वलिटी और एक मतलब परफेक्ट इनइक्वलिटी, ठीक है, गिनी कोफिशिएंट। तो जो भी जीरो की तरफ है यानी कि वो परफेक्ट इक्वल है, एक की तरफ जैसे जैसे बढ़ते हैं यानी कि समाज में असमानता बढ़ती जा रही है। तो मैक्सिमम ज्यादा गिनी कोफिशिएंट के मान क्या होता है कि असमानता बढ़ रही है, कम गिनी कोफिशिएंट का मान होता है असमानता घट रही है, ठीक है। ये आपका गिनी कोफिशिएंट के तहत इस चीज को इन्होंने एक्सप्लेन किया। ये भी इनकम डिस्ट्रीब्यूशन को एक्सप्लेन करता है, ठीक है। ये इस गैप के और इस गैप के बीच में है, ठीक। और एक समय अगर आप बहुत ज्यादा इनकम इनइक्वलिटी देखेंगे तो ये इनपरफेक्ट हो सकता है, यानी कि यहाँ पे पूरी तरह से आप देखें कि इनकम अनइक्वलिटी होगी, इनइक्वलिटी होगी, ठीक है। चलिए, तो ये हमारे जो कर्व्स थे जो कि इकोनॉमी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सारी इकोनॉमिक, सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए, तो इन्हें ठीक से याद रखिएगा किसका क्या काम है, किसका क्या रिलेशन है, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।